Hello everyone, welcome to new video. आज की इस वीडियो में आप चैनल को परिमेय संख्याएं निकालना सिखाया जाएगा। जैसे दो parimey sankhya दी रहेगी, उसके बीच में पूछेगा चार parimey sankhyaएं निकालिए, पांच parimey sankhyaएं निकालिए, तो आप कैसे निकाल पाओगे, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में सिखाई जाएंगी। जैसे यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, अगर मैं लिखूँ दो बटे तीन और पाँच बटे दो के बीच में आप पांच parimey sankhya निकालिए, यानी दो बटे तीन और पाँच बटे दो के बीच में आप पांच parimey sankhya निकालिए, तो आप जानते नहीं हो तो कैसे निकाल पाओगे। अब आप थोड़ा ये सारी चीज़ें सीखने से पहले एक चीज़ और सीख लीजिएगा कि parimey sankhya किसे कहते हैं। बहुत सारे बच्चों को याद होगा, लेकिन बहुत सारे बच्चे भूल गए होंगे कि parimey sankhya किसे कहते हैं। तो parimey sankhya जिसे हम p बाई क्यू के रूप में लिख सकें, जहां p व q क्या हो, पूर्णांक हो। अब यहाँ पर लिखा क्या है, जो q होता है वह जीरो ना हो, जो q होता है वह क्या हो, जीरो ना हो, यानी q is not equal to zero. कैसे, जैसे देखो तीन बटे पाँच है, ये parimey sankhya है, ये p बाई क्यू के रूप में है। माइनस चार बटे छः, ये भी क्या है, p बाई क्यू के रूप में parimey sankhya है। माइनस पाँच बटे माइनस तीन, ये भी क्या है, p बाई क्यू के रूप में, ये भी parimey sankhya है। लेकिन अगर कोई बोले पाँच बटे शून्य, यह parimey sankhya है कि नहीं, यह parimey sankhya नहीं है। क्यों? क्योंकि जो p बाई क्यू यहाँ पर लिखा है, p बाई क्यू, q जो है जीरो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर जो p है तो पाँच है, q जो है वो जीरो है, तो यह parimey sankhya नहीं है। बातें समझ में आई कि नहीं? तो parimey sankhya किसे कहते हैं आपको अच्छे से पता चल गया। अब मैं सवाल जब लगाऊंगा तो आप आराम से सवालों को कर पाओगे। यहाँ पर देखो कैसे फार्मूला हम लगा के निकालेंगे। प्रश्न हमारा बोला है कि एक बटे छः और एक बटे तीन के बीच चार parimey sankhya, कितनी, चार parimey sankhyaएं निकालने को बोला है। तो अगर हमें पहली parimey sankhya निकालनी है तो उसे हम Q1 लिखेंगे। Q1 equal to one by two bracket में क्या हो जाएगा, x प्लस वाई हो जाएगा। अब x प्लस वाई की जगह पर आप a प्लस बी भी लिख सकते हो। अगर आपको Q2 निकालना रहेगा तब आप कौन सा फार्मूला लगाओगे, वन अपान टू। अब x की जगह पर आपको क्या लिखना है, ये Q1 लिखना है। वो x, x की जगह पर आपको Q1 लिखना है, प्लस ये y है तो y ही रहेगा। अगर आपको Q3 निकालना रहेगा तो वन अपान टू लिखना। अब Q1 की जगह पर ये जो Q2 है इसको लिख लेना, Q2 प्लस y है तो y ही लिखना। अब अगर आपको Q4 निकालना हो तो वन अपान टू लिखना, और इस ब्रैकेट में Q यहाँ पर Q2 होगा यार, Q2। अब यहाँ पर Q2 की जगह पर आपको क्या लिखना है, Q3 लिखना है, प्लस y है तो y लिख लेना। हमसे चार ही parimey sankhya बोलना है। अगर पांच parimey sankhya बोला होता तो हम यहाँ पर Q5 इस तरह से लिखते, Q5 equal to one upon two bracket में अब ये जो Q3 है इसकी जगह पर Q4 लिखेंगे, प्लस y है तो y ही लिखेंगे। बस यही नॉर्मल सा सूत्र है। इसी फार्मूले की सहायता से हम किसी भी दो, दो parimey sankhyao के मध्य परिमेय और जितनी भी parimey sankhya पूछेगा निकाल लेंगे। अब जैसे देखो एक बटे छः एक बटे तीन के बीच पूछा था चार parimey sankhya, तो हमने फार्मूला तो लिख लिया, अब निकालेंगे कैसे।
अब देखो Q1 जो हमारा निकलेगा वो कैसे निकलेगा, वन अपान टू लिख लो। फिर बोला है x प्लस वाई, तो वो एक बटे छः एक्स है और एक बटे तीन क्या है, वाई है, तो यहाँ पर लिख लेना एक बटे छः प्लस एक बटे तीन लिख लेना। अब इसी चीज़ को सवाल को सॉल्व कर दो। जब इसे सॉल्व करोगे तो Q one equal to कितना हो जाएगा, वन अपान टू। अब इसका हर बराबर नहीं है तो हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे। तीन का गुणा एक में करेंगे तीन एक के तीन, छः का गुणा एक में करेंगे छः एक के छः, और छः त्रिक कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। अब आप ब्रैकेट खत्म कर देना, एक बटे दो लिखना, छः और तीन जोड़ोगे छः तीन कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। अब ब्रैकेट खत्म कर देते हैं तो बीच में गुणे का चिन्ह हो जाएगा, छः तीन कितना हो जाएगा आपका, नौ हो जाएगा, बटे अट्ठारह तो अट्ठारह लिख लेना। नौ एक के नौ, नौ दूना अट्ठारह हो जाएगा। इधर कितना आ जाएगा, एक का गुणा एक में करोगे एक होगा, दो का गुणा दो में करोगे चार होगा, एक बटे चार। यानी जो आपका Q1 निकल कर आया है वो आपका कितना निकल कर आ चुका है, एक बटे चार आ चुका है। अब यहाँ पर जगह कम है, मैं आपको Q2 निकाल के बताता हूँ, यहाँ पर नीचे बता देता हूँ Q2 कैसे निकलेगा, जरा इस तथ्य को ध्यान देना। Q2 निकालने के लिए फार्मूला लिखा क्या गया हुआ है, लिखा है वन अपान टू, तो वन अपान टू इस तरह से लिख लेना। ब्रैकेट में लिखा है Q1, तो Q1 आपका कितना निकल कर आया है, एक बटे चार आया, तो एक बटे चार लिख लो। अब आगे देखिए लिखा है प्लस वाई, तो वाई हमारा कितना है, एक बटे तीन है, तो यहाँ पर हम एक बटे तीन इस तरह से लिखेंगे। अब इसे जब सॉल्व करोगे तो Q2 two equal to कितना हो जाएगा, वन अपान टू। अब यहाँ पर तीन का गुणा एक में करोगे तीन एक के कितना हो जाएगा आपका, तीन हो जाएगा। चार का गुणा एक में करोगे चार एक के चार हो जाएगा, बटे चार तिहाई कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। यानी जिस तरह से भिन्न का जोड़ करते हैं उसी तरह से इसको सॉल्व करना है। अब इसे सॉल्व करोगे तो वन अपान टू इंटू कितना हो जाएगा, चार तीन कितना हो जाएगा, सात बटे कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। अब इसे जब सॉल्व करोगे तो Q2 आपका कितना निकल कर आएगा, सात का गुणा एक में करोगे सात हो जाएगा, और बारह का गुणा दो में करोगे बारह दूना चौबीस हो जाएगा, यानी सात बटे चौबीस। तो Q2 हमारा कितना निकल कर आया है, सात बटे चौबीस आया है। अब इसी तरह से हम अन्य चीजें भी निकाल लेंगे। कैसे, जरा चीज को ध्यान देना कैसे वो सारी चीजें निकलती जाएंगी। अब यहाँ पर हम Q3 निकालते हैं। Q3 कैसे निकलता है, Q3 three equal to क्या होता है, वन अपान टू होता है। फिर इसके बाद ब्रैकेट में Q2 होता है, क्या Q2, तो Q2 हमारा कितना निकल कर आया है, सात बटे चौबीस। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है, तो लिखेंगे सात बटे कितना, यहाँ पर चौबीस लिखेंगे। इसके बाद प्लस का चिन्ह बनाएंगे, आपका y है तो y हमारा कितना है, एक बटे तीन है, तो एक बटे तीन हम इस तरह से लिखेंगे। अब लिखेंगे Q3 three equal to कितना हो जाएगा, वन अपान टू हो जाएगा। अब इसे सॉल्व करोगे तीन, ती, सात, तीन का गुणा सात में करोगे सात त्रिक कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। चौबीस का गुणा एक में करोगे चौबीस एक के चौबीस हो जाएगा, बटे चौबीस का गुणा तीन में कर लो, चौबीस का गुणा जब तीन में कर लोगे तो कितना हो जाएगा, चार तिहाई कितना हो जाएगा, बारह दो हासिल एक, फिर इसके बाद तीन दूना छः एक कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा।
अब इसे हम सॉल्व करेंगे आराम से। क्यू थ्री इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन अपान टू। जब इसको जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, ब्रैकेट खत्म करोगे तो एक बटे दो, इसके बीच में कोई भी चिन्ह है तो गुणे का चिन्ह माना जाएगा। चार एक कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, दो दो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, बटे में बहत्तर है तो बहत्तर लिख लो। दो से पैंतालीस कटेगा नहीं तो हम नहीं काटेंगे, तो क्यू थ्री इक्वल टू कितना हो जाएगा, पैंतालीस का गुणा एक में करोगे तो पैंतालीस ही होगा, और बहत्तर का गुणा दो में करोगे दो दूना चार और सात दूना कितना हो जाएगा, चौदह, यानी पैंतालीस बटे एक सौ चौवालीस हो जाएगा। अब यहाँ पर हम क्या निकालते हैं, क्यू फोर निकालते हैं। यहाँ पर क्या लिख लेंगे, पाँच बटे सोलह लिख लेंगे। बस थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा। अब हमारा क्यू थ्री कितना है, पाँच बटे सोलह है तो पाँच बटे सोलह लिखेंगे, प्लस हमारा वाई है, वाई हमारा कितना है, एक बटे तीन है तो एक बटे तीन लिखेंगे। अब इनको सॉल्व करेंगे, एक बटे दो हो जाएगा, तीन का गुणा पाँच में करेंगे, तीन पचे कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, सोलह का गुणा एक में करेंगे, सोलह एक के सोलह हो जाएगा, और सोलह का गुणा तीन में करेंगे, सोलह तीन कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। छत्री का अट्ठारह का आठ हासिल एक, तीन एक तीन एक चार। अब इसे सॉल्व कर लो, आपका कितना आ जाएगा, एक बटे दो, फिर यहाँ पर गुणे का चिन्ह होगा, पंद्रह सोलह जोड़ लो, पंद्रह पंद्रह कितना होता है तीस, यानी इकतीस हो जाएगा, बटे अड़तालीस है तो अड़तालीस लिख लो। अब इनको गुणा कर लो, अब गुणा करोगे तो ऊपर इकतीस आ जाएगा, नीचे अड़तालीस गुणा दो कर लो, आठ दूना सोलह छह हासिल एक, चार दूना आठ एक नौ, यानी इकतीस बटे कितना छियानवे, ये आपका क्या होगा, उत्तर होगा। जब भी इस तरह का प्रश्न आएगा आप इसको इसी तरह से एकदम सरल रूप में कर लीजिएगा, जिससे कैलकुलेशन आप इजी तरीके से लगा पाओगे। अभी इससे पहले वो जटिल था, अब देखो इजी हो गया होगा। चलिए इसको फटाफट से नोट करिए, दूसरा प्रश्न कराते हैं। अब यहाँ पर दूसरा प्रश्न है, देखिए ध्यान दीजिएगा, बोला है एक बटे दो और तीन बटे चार के मध्य parimey sankhya gyat kijiye. तो चलिए हम दो ही parimey sankhya ज्ञात करते हैं। यहाँ पर लिखेंगे क्या, एक बटे दो है तो एक बटे दो लिखेंगे, क्या लिखेंगे, एक बटे दो लिखेंगे। अब हमें अगर पहली parimey sankhya निकालनी है तो क्यू वन इक्वल टू क्या होता है, one upon two x plus क्या होता है, वाई होता है। तो क्यू वन हमारा निकाल लेंगे आराम से। यहाँ पर क्या हो जाएगा, जरा ध्यान दीजिएगा, वन अपान टू हो जाएगा। इसके बाद वन अपान टू हमारा क्या है, x plus y, one upon two plus कितना हो जाएगा, तीन बटे चार हो जाएगा। जब इसे सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, वन अपान टू, और ब्रैकेट में चार एक कितना हो जाएगा, चार, दो का गुणा तीन में करेंगे दो तीन कितना हो जाएगा, छः, बटे में दो, चार का गुणा दो में करेंगे चार दूना आठ हो जाएगा। अब इसे सॉल्व करोगे तो वन अपान टू, अब छः चार कितना हो जाएगा, दस बटे कितना है, आठ है, काट पीट के सरल कर सकते हो, दो चौके आठ, दो पंचे दस। अब वन अपान टू इंटू कितना हो जाएगा, पाँच बटे चार हो जाएगा। जब इसे सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, पाँच एक के पाँच और चार दूना आठ हो जाएगा, पाँच बटे आठ। तो हमारा क्यू वन कितना निकल कर आया है, पाँच बटे आठ आया है। अब हमें क्यू टू अगर निकालना होगा तो कैसे निकालेंगे, क्यू टू निकालने के लिए हमारा सूत्र होता है क्यू टू इक्वल टू कितना होता है, वन अपान टू, फिर ब्रैकेट में क्यू वन प्लस क्या होता है, होता है वाई होता है। अब क्यू टू इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन अपान टू, ब्रैकेट में क्यू वन हमारा पाँच बटे आठ आया तो पाँच बटे आठ लिखेंगे, प्लस वाई हमारा कितना है, तीन बटे चार है तो तीन बटे चार लिखेंगे। अब इसे लिख लेंगे क्यू टू इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन अपान टू, और यहाँ पर आठ, चार और आठ का एलसीएम क्या होगा, एलसीएम से कर देते हैं, हमारा आठ हो जाएगा।
अब यहाँ पर पाँच बटे आठ है तो इसका अंश पाँच ही रहेगा, चार दूना आठ हो जाएगा, तीन दूना कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। जिस तरह से भिन्न का जोड़ करते हैं उसी तरह से कर रहे हैं। जिन बालक को नहीं आता है थोड़ा दिक्कत होगा उनको। देखो आठ और चार का एलसीएम क्या होगा, आठ होगा। तो अगर इसका एलसीएम आठ है तो इसका हर पहले से आठ है तो जो अंश है वही लिख लिया जाएगा। और चार से आठ में भाग दोगे, चार दूना आठ, जितनी बार में करता है उस उसका गुणा अंश में करेंगे। जैसे चार दूना आठ दो बार में कटा है तो इस दो का गुणा तीन में करोगे, दो तीन कितना होगा, छह होगा, वही लिखा हुआ है। अब Q two equal to कितना हो जाएगा, वन अपान टू इंटू छः पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह बटे कितना है, आठ है। अब इनका गुणा कर लो, ग्यारह के ग्यारह, आठ दूना कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, ग्यारह बटे सोलह। तो क्यू वन हमारा कितना निकल कर आया है, पाँच बटे आठ आया है। क्यू टू हमारा कितना निकल कर आया है, ग्यारह बटे सोलह है, तो ग्यारह बटे सोलह लिख लो। अब इसी तरह से अगर आपसे क्यू थ्री पूछता, क्यू फोर पूछता, उसको भी हम निकाल लेते। तो आशा करता हूँ मेरे द्वारा बताया गया हुआ हर एक सवाल आपको समझ में आया होगा। इसी तरह से आप कितनी भी parimey sankhya पूछेगा आप आराम से निकाल पाओगे। तो कुछ आपके लिए एस डब्ल्यू है, इसे आप घर के लिए नोट कर लेना और आराम से घर जाकर सॉल्व करना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करना। Thanks for watching.